हेलो एव्रीवन माई नेम इस कुंकुम गौतम और आज हम पढ़ने वाले हैं डाइवर्सिटी ओफ लाइफ का जो एक यूडिट है हमारी उसका टेक्सोनोमी वाला पार्ट जिसमें हम आज हम पार्ट तू की बात करने वाले हैं और इसमें हम लोग ऐसी definitions की बात करेंगे जो बहुत important हैं जो हमेशा आती ही आती हैं तो हम कुछ specific specific topics की बात करेंगे definitions की बात करेंगे और जो particular चीज़ें आती हैं उसकी बारे में बात करने वाले हैं और जो भी specific है CSI UGC net के लिए ठीक है अगर तुमनों को CSI UGC net की अध्विसे preparation करनी है तो आप क्या कर सकते हैं आप unacademy join कर सकते हैं unacademy join करने के लिए आपको क्या करना है आपको play store पर जाना है unacademy app को download करना है और आप वहाँ पर जाके subscription ले सकते हैं आप ऐसा नहीं है कि अगर CSI UGC net का सब्सक्रिप्चन ले रहे हैं और मेरे थ्रू ले रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि सिफ आपको मेरी class मिलने वाली आपको सारे teachers की चितने भी CSI UGC net से related teachers हैं उन सबकी classes आपको देखने को मिलेंगे आप क्यों कर सकते हैं आप अपने according कितने भी months का ले सकते हैं चाहिए वो 6 months का हो subscription 12 months का हो या फिर 24 months का हो आप अपनी तयारी के according इसको ले सकते हैं जब आप payment करेंगे जो payment के time पे आप क्या कर सकते हैं आप 10% off के लिए apply कर सकते हैं और उसके लिए आपको डालना हुआ code that is kum kum 10 kum kum 10 code डालना पड़ेगा और आपको क्या मिल जाएगा 10% off मिल जाएगा ठीक है kum kum 10 डाला और क्या मिल घज़िए 10% off मिल गया और रही payment के बाद आपको payment इन तरीकों से चाहे debit card हो, चाहे EMI हो, चाहे UPI के थूँ हो, wallet के थूँ हो, आप कैसे भी payment कर सकते हैं? Now, यह question यह कल के लिए था, मतलब जो मैंने कल class कराई थी, उसमें से एक question जो मुझे लगा कि यह वाला भी previous year में जो आया हुआ है, which of the following shows the correct, ठीक है, क्या correct, systematic hierarchy, कि इसमें से सबसे दर correct, systematic hierarchy कौन शो कर रहा है, अगर मैं D से करूँ, अगर last option से start करूँ मैं, तो इसमें दिरका kingdom, phylum, class, cohort, order and family, तो एक चीज़ बताती थी हूँ मैं तुमें, क्यों जो cohort होता है, वो class और order के बीच में आता है, class, order, order के बीच में आता है, और कल मैंने एक और चीज़ बताई थी, जो tribe है, वो किसके बीच में आती है, family और genus के बीच में आती है, family और genus के बीच में आती है, tribe, और अगर मैं cohort के बात करती हूँ, तो वो किसके बीच में आता है, class और order की बीच में आता है हमारा cohort तो cohort हो गया और drive हो गया नब next is हमारे यह वाला तो गलत हो गया क्योंग class और cohort किसके बीच में आता है order की बीच में आता है हमारा family आ रही है तो यह वाला क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा नेक्स C option की बात करूँ इसमें रिर्खा है kingdom, phylum, class, order, cohort ये भी गलत हो गया इसको इसके बीच में आना था तो ये भी क्या हो जाएगा हमारा गलत हो जाएगा बी option की बात करूँ इसमें रिर्खा है kingdom, phylum phylum के बात क्या आएगा? सब phylum ये सही है Sub-Filem के बाद क्या थी? Quote कहां था? Class और Family के बीच Order के बीच में लेकिन यहां पर आ रहा है क्या? Quote कहां रहा है पहली पहुँचका है Class के उपर ही पहुँचका तो यह भी क्या हो गया? गलत हो गया Last option के बाद करो इसमें लिखा Kingdom Filem COMFILLEM के बाद सबFILLEM, SAPFILLEM के बास SUPER CLASS, जो CLASS के बड़ी होगी वो शुपर होगी । नीचे होगी SUBCLASS, क्लास सब क्लास CLASS के बाद COHOT, COHOT के बाद ORDER, सबी क्लास के बाद COHOT होगी और ORDER यह होगा, उसके बीच में क्या आ گिया? COHOT आगया तो ये सही होगा, order के बाद sub order, ठीक है, फिर उसके बाद super family, family, उसके बाद sub family, फिर genus आएगा, फिर sub genus, species and subspecies, तो ये वाला क्या हो जाएगा हमारा, सही हो जाएगा, और इसको question को ऐसे ही नहीं छोड़ना है, इसको याद कर लेना है, कुछ नहीं था, इसमें cohort याद करना ह और sub और super class को तो तुम लगाई लोगे, super जो उपर होगे, sub मतलब नीचे जो होगा, ठीक है, आज की class start करते हैं, आज हम पढ़ने वाले हैं biological species concept, ये जो biological species concept है, अगर मैं paper के हिसाब से बात करूँ, तो इसमें क्या आती है, definition आती है, ठीक है, इसकी definition आएगी, और तुमें सम कोई परेग्राइफ दे दिया है, और उसको पूछा गया है कि किसका है, biological species concept है, ये ताइप लोजिकल स्पीशिस स्पीशिस पॉझसेप्ट है, ये कौन से species concept है, तो तुमें समझ में भी आना चाहिए, कि biological species concept होता क्या है, तो अन्स्टमेयर थे, उन्होंने क्या बोला, उन् उन्होंने बोला, species एक ऐसा ग्रूप है, जो naturally interbreed करती है, जो naturally mating कर सकती है, and that are reproductively isolated from other such groups, जैसे माना, यह हमारी species A है, यह हमारी species B है, तो species A के अंदर हमारी A, B, C आ रखे हैं, और B के अंदर क्या रखा है, 1, 2, and 3, तो उन्होंने क्या बोला, यह जो species है, मतलब यह जो है, यह आपस में interbreed कर सकती है, लेकिन यह reproductively isolated होंगी किसी और species के साथ, यहाँ पर यह reproduction नहीं कर सकती है, किसी और species के साथ reproduction नहीं कर सकती है, वहाँ क्या show करती है, Reproductive Isolation Reproductive Isolation का मतलब है कि मेटिंग नहीं कर सकते हैं अगर वो मेटिंग कर भी लेती हैं तो जो fertile offspring बनता है वो नहीं बनेगा, sterile बनेगा तो क्या होता है Reproductive Isolation होता है तो Ernst Mayer ने बोला कि Species एक ऐसा ग्रुप है जो आपस में interbleed कर सकती है लेकिन जो दूसरे group होंगे उनसे reproductively isolated होती है ये जो definition है इसको याद कर लेना याद करने वाला कुछ नहीं है समझ लेना समझ गये होंगे next is reproductively isolated means those members of the species which cannot interbreed with the member of other species जिसे मैंने बताया कि reproductive isolation का मतलब हो गया कि अगर A species है और B species है तो A वाली जो है B के साथ interbreed नहीं कर सकती है अगर मैं इस A वाली species को बोलू इस A वाली species को बोलू कि तो B के साथ interbreed कर लो तो वो नहीं कर पाएगे तो यह होता है reproductive isolation I hope समझ आया होगा यह वाला चीज Next, the biological species concept defines a species as a member of a population that actually or potentially interbreed in a nature not according to similarity of the appearances इतना नहीं बोला जो biological species concept है वो यह भी define करता है कि members जो है species के population के एक population के वो interbreed कर सकते हैं चाहे वो एक देसे दिखते हूं या ना दिखते हूं अगर तुम्हे को बताओ किसी भी male औ फीमेल है ठीक है male या फिर female जैसे पीकॉक वाला ले लिया ठीक है पीकॉक वाला example ले लिया जो पीहन होती है और जो पीकॉक होता है उसका देखा जाए तो morphologically वो similar नहीं होते but they can interbreed मतलब अगर वो एक species से belong करते हैं अगर वो एक species से belong करते हैं तो they can interbreed whether they look similar or not अगर वो similar दिखते हैं तो well and good अगर नहीं दिखते तब भी वो reproduction show कर सकते हैं पर किसी और species के साथ वो reproduction show नहीं करते हैं चाहे एक जैसे दिखते हूं कभी कभी क्या होता है न नॉर्मल याद कर लो जैसे मैं किसी और के जैसे दिखती हूं गर तो क्या हम दोनों बेन बेन हो जाएंगे हम नहीं होंगे तो वैसे ही अगर same species दिख भी रही हैं पर एक species नहीं है तो क्या होगा वो reproduction नहीं show करते हैं यह जैसे मैं समझाती हूं यह A हो गया यह B हो गया यह अलग दिखता था यह अलग दिखता था लेकिन यह थे दोनों C के बच्चे यह species C के बच्चे थे तो यह क्या कर सकते हैं आपस में reproduction isolation नहीं show करेंगे यह reproductively इंटब्रीड कर सकते हैं नहीं करेंगे इंटब्रीड कर सकते हैं यह लोग कर सकते हैं लेकिन अगर मैं बोलूं कि यह जो A है वो D का बच्चा है मतलब अलग species का बच्चा है और यह जो C है वो अलग species का बच्चा है तो यह आपस में इंटब्रीड नहीं कर सकते हैं मैं का चाहू एक जैसा दिखे, कुछ फर्क नहीं पड़ता. Next, when two organisms breed within a species, their genes pass into the combined offspring. As this process is repeated, the genes of the different organisms are constantly shuffled around the species' gene pool. The shared gene pool gives the species its identity. This is very important, when two organisms are interbreed and the offspring, what will the gene do? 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 The gene is constantly shuffled. The gene is constantly shuffled. If this species is more than a particular gene pool, the gene can be found. So, the species will be found, like your dad, your father, your father, your other generation, the species will be found, because your genes are the gene pool. Your gene pool is the gene pool. So, this is a particular species. We say that this is a particular species. We say that this is a child. This is a father. This is a father. This is a father. This is a father. This is a species of identity. What will the gene pool be found? This is a common gene pool. This is a gene pool. It will share the gene pool. Next, the gene pool. It will share the gene pool. This is a gene pool. The gene pool anymore children, the gene pool and the gene pool the gene pool in the body. This is the human好像 in a numerical method. This is a function. The gene pool has none and the gene pool. The gene pool sees a and the coverage of these genes. बहुत से चीजों को देखा तो multivariate होता है, multivariate. It aims to create a taxonomy using a numeric algorithm. So numerical algorithm बनाया जाता है, like cluster analysis हो गया, या फिर subjective evaluation हो गया properties का. So सिर्थ तुम्हें याद रखना है numerical taxonomy जो होगा, वो responsible होगा multivariate analysis के लिए, और इसमें क्या होगा numerical algorithm यूज होता है. Next आता है, यह जो मैं छुड़ी बता आरहे हैं तुम्हें definition, यह definition बहुत important है, यह आई हुई है, यह match of the following में आ जाती है, नहीं तो किसी और चीज में जब चाचार option पिये जाते हैं, उसमें बूच जाती है. तो यह जो जितनी भी हमारी definitions है, यह important है. यह क्या होता है, sibling species, sibling मतलब होता है भाई बेन, ठीक है, अपने उसकी बात करें, sibling मतलब भाई बेन, जो एग जैसे दिखते हैं. तो तुम्हें याद क्या रखना है, कि जो sibling species होते हैं, वो दिखते तो एग जैसे हैं, वो morphologically similar होंगे, morphologically हम उनको अलग नहीं कर पाएंगे, लेकिन क्या होंगे, reproductively isolated होंगे, reproductively isolated होते हैं. तो यह होती हमारी sibling species, इसके नाम का opposite है, मतलब morphologically similar दिखेंगे, लेकिन reproductively isolated होंगे, यह बहुत important definition है. So those species which are morphologically indistinguishable, मतलब हम उनको distinguish नहीं कर सकते हैं on the basis of their morphological characters, on the basis of their external characters, we cannot distinguish them, but they are reproductively isolated. यह बहुत important है, they are reproductively isolated. अगर तुम्ही एग्जाम्पल देखो जो नीचे देखा हुआ है, तुम्हें तुम्हें सिमिलर जैसी लगए, तुम्हें इन में कोई difference पता चलेगा, तुम्हें लगएं को सब एक ही है, यह दोनों एक हैं, और यह दोनों एक हैं, यह दोनों एक हैं, पर यह अलग-अलग species हैं, अलग-अलग हैं, ऐसी species हैं जो दिखते सेम हैं, morphologically similar हैं, बट रिप्रोड़क्टिवली isolated हैं, यह reproduction नहीं कर सकती हैं, और अगर by chance reproduction करने भी कोशिच भी करीं, तो fertile offspring पैदा नहीं होगा, fertile offspring पैदा नहीं होगा, यह वल भी sterile, तो पोब चीज पैदा ही ही नहीं होगी, ठीक है, तो इसलिए रिप्रोड़क्टिवली isolated बोला जाता है, next है subspecies, this is also a very important, subspecies का मतलब तुम्हें समझ में आ रहा हो, एक species थी, उसके हमने थोड़ी group बना दिये, और क्या बना दी, subspecies बना दी, क्या बना दी, subspecies बना दी, now taxonomic subdivision of this species is known as subspecies, a subspecies, देखो यह वाली जो definition है, यह थोड़ी important है, क्योंकि Ernst में ने खुद लिखा था का, उसके according है, a subspecies is an aggregate of phenotypically similar population of a species, inhabiting a geographical subdivision of the range of that species, and differing taxonomically from other population of that species, subspecies का मतलब क्या हुआ, जिसे हम बोले जाते, जिसे कोई Delhi वाले लोग गए, करनाटिक वाले लोग हो गए, या फिर उरिसे वाले लोग हो गए, हम एक एक पर्टिकलर एडिया को डिसाइड कते हैं, हम सब एक हैं, हम सेम स्पीशिस हैं, लेकिन हमने क्या कर रहा है, subspecies बना रखी हैं, कि यह वहां के लोग हैं, यह यहां के लोग है, एक पर्टिकलर जोग्रफिकलर एडिया में यह पाए जाते हैं, इनकी यह हैबिटेट हैं, वो फिनोटेक्मिकलर दिखते हैं, हम अलग दिखते हैं, तो हमने क्या कर रखा है, subspecies बना रखी हैं अपनी अपनी, ठीक है, तो subspecies का मतलब ही यह हो गया, कि जैसे यह थी एक हमारी population, ठीक है, एक पर्टिकलर एडिया में क्या हुआ, जैसे यह वाला एडिया हो गया, तो इस वाले एडिया में तो यह ऐसे दिखती है, यह ऐसे दिखती है, और एक वाले एडिया में यह ऐसे दिखती है, पर यह थी एक इस species, तो तुम देखो, phenotypically यह लोग किती सेम है और यह लोग किती सेम हैं जो particular area में, तो यह ऐसे दिख रहे हैं, यह वाले इस area में रहे हैं बिख रहे हैं यह ऐसे दिख रहे हैं, taxonomically defer कर रहे हैं from other population of that species, तो यह एक species का ही पार्ट है लेकिन क्या कर रहे है, वो taxonomically differ कर रहे हैं औ morphologically भी differ कर रहे हैं तो इसे लिए बोला जाता है subspecies मतलब इह इनका subdivision हो गया है species का subdivision हो गया है अब question कहां से आता है ये तो आएगा question आएगा what is polytypic species polytypic species क्या है polytypic species वो होती है वैसी एक species जिसके पास 2 या 2 से जादा subspecies हो मतलब इतना heterogeneous subspecies उसका हो heterogeneous subspecies हो मतलब जैसे ये हमारी 2 हो गई और एक और होती है ऐसे से करके कोई और होती तो एक species के तीन पार्ट हो गए तीन अलग अलग चीज़े हो गई तो ये क्या हो जाती है polytypic species हो जाती polytypic species का मतलब क्या हुआ उसके बस दो से जादा हमारी subspecies होंगी then we call it as polytypic species next is monotypic species monotypic species का मतलब होता है mono मतलब similar single sorry single monotypic species का मतलब होगा that are not subdivided that are not subdivided into subspecies मतलब एक species है ये तो वो सब जगे एक जैसी ही है सब जगे एक जैसी है जैसे ये वाला तो ये क्या हो जाएगा हमारा monotypic हो जाएगा कोई division नहीं है कोई subdivision नहीं है वहाँ पर सब लोग समान है जैसे एक है वैसे दो है सब same है सब equal है लेकिन polytipic में क्या है बहुत सारी सब species हैं तब हम बोलिंग उसको polytipic species अब इतने लिए मैं definition बता रही हूँ में को नहीं बोलना पड़े कि वो important है क्योंकि सारी की सारी है क्योंकि मैंने वही डाली है जो आती है और जो आ सकती है next is klein, klein क्या होता है it is a term which is owned by Huxley Huxley ने इस term को point किया था a klein is a series is formed by a series of contiguous population in which a given character changes gradually देखो जैसे यह हमारा character था कोई जैसे अहाम लोग नहीं होते कि अब जैसे माना यह हो गया तुम्हारा UP हो गया जैसे तो जैसे यहां के North UP के लोग अलग होंगे थोड़ थोड़ तो आगे जाओगे तुम साउथ के ओर जाओगे तो भाँपर क्या हो जाएगा लोग अलग हो जाएंगे अब ऐसा तो है नहीं के species अलग है species तो सेम है लेकिन क्या हो रहें character change हो रहें gradually change हो रहें एसा नहीं एक साथ drastic change नहीं आया इसको क्या बोलते हैं, में हैं ख्लाइन हैं next is आता है हमारा आइसोफीन, I hope यह वाला समझ आया होगा तुम्हें, है न, आइसोफीन की बात करें, आइसोफीन का मतलब है, at a right angle to the line, are the lines of equal expression of the character, the point of, a point of identical phenotype, this type of line is called आइसोफीन, जैसे यह हमारा gradual change हो रहा था, ठीक है, यह हमारा gradual change हो रहा था एक particular population में, देखो यह population थी, इसमें क्या हो रहा था, gradual change हो रहा था, अब अगर मैं right angle यहां से खीचू, एक particular area पर मैं right angle खीचूंगी, तो यहां पर जितनी भी species होंगी, इसके आसपास वाली, वो कैसे होंगी, identical हो एक जैसा phenotype शो करेंगी, obviously, अगर मैं एक particular area को देखोंगी, इस पर right angle पर, अगर सारे area को cover करूँगी, तो वहां पर कैसे होंगी, identical phenotype मिलेंगे, equal expression मिलेगा character का, उसको क्या बोलते है, isophene, iso मतलब क्या होता है, iso का मतलब क्या होता है, equally divide, है ना, तो isophene मतलब, एक जैसा, equally, ठीक है, equally, एक जैसा phenotype मिलेगा, phen मतलब phenotype, iso मतलब equal expression of character जहां मिलेगा, उसको बोलेंगे हम isophene, next आती है race, race कहा होती है, race हमारे human population में बोलते है, normally, race मतलब हम बोलते है, African race का है, वो इंसान, वो Indian race का है, वो Australian race का है, तो अलग-अलग, एक ही species हैं, हम homo sapiens हैं, एक ही species हैं, लेकिन हमारी race अलग-अलग है, वो African species है, उसका अलग phenotypically characters है, अगर हमें Indians की बात करो, हमारा अलग है, Australian की बात करो, अलग है, तो जो race word used होता है, वो normally human population में होता है, जहां पे हमारा morphological जब character change होते है, according to the geographical distribution, उसको बोला जाता है race, I hope यह समझ आया ह next order, phenetics, phenetics का मतलब होता है, phenetics means as observed in the phenotype, मतलब जो देखा गया है, as observed in the phenotype, जादा दिमाग नहीं लगाया, सिर्फ phenotype देखा है, उसके हिसाब से जो करा है, also called taxi matrix, इसको क्या बोलते है, taxi matrix बोलते है, it is an attempt to classify organism, एक attempt है, to classify the organism, based on overall similarity, usually morphology, ठीक है, regardless of their phylogeny or evolutionary relationship, इसका मतलब क्या हुआ, phenetics एक ऐसी study है, एक ऐसा attempt है, जहाँ पे हम organism को classify करते हैं, जैसे हमने A बोला, B बोला, C बोला, यह हमने classify करा organism को on the basis of their similarity, किसमें similarity के basis पे, अब phenetics है, phenetics मतलब, phenetics मतलब morphological है न, तो क्या होगा, morphology के basis पे, morphology के basis है, मतलब उपर वाले phenotypic characters को देखके, किसको देखके, उसके उपर कैसा दिख रहा है, उसके हिसे साब से हमने क्या करा, species को classify कर दिया, ठीक है, और हमने classify कर दिया organism को, हमने ये नहीं जाना, वो same ancestor से आये हैं या नहीं, उनकी कोई phylogeny है या नहीं, कोई evolutionary relationship है क्या नहीं, हमें कोई मतलब नहीं, हमने fanatics में क्या गरा, सिर्फ हमने उपर वाला देखा, उनका कि कैसा दिख रहा है, external appearance, उसके basis पे हमने नहीं classify कर दिया, अब आते क्लेडिस्टिक पर, ये जो क्लेडिस्टिक होता है, क्लेडिस्टिक का मतलब होता है, जहाँ पे हम किसी भी की evolutionary history को देखके बात करें, evolutionary relationship को देखके बात करेंगे, तब क्लेडिस्टिक आ जाएगा, ठीक है, the evolutionary relationship of an organism is referred at phylogeny, phylogeny का मतलब होता है, कि जब हम किसी की evolutionary history की बात करें, या फिर evolutionary relationship की बात करें, मतलब अपने ancestor की जब बात करते हैं, उस टाइम पे हम word use करते हैं, that is phylogeny, ठीक है, phylogeny use करते हैं, now, two species that share of more common, more recent common ancestors will be put in a group at a lower taxonomic rank, that two species share a more distant common, इसमें क्या लिखा हुआ है, कि अगर मैं कोई भी group बना रही हूँ, जैसे यह बनाया है, ठीक है, ठीक है, तो जो मैं सबसे common ancestor होगा, मतलब जो recent वाला होगा, ठीक है, जो recent वाला होगा, उसको हम का रखेंगे, lower taxonomic rank वे रखेंगे, that the two species sharing a common distance common ancestors, यह मैं आगे उसके थूरू समझाने वाली cladistic के साब थूरू, यह अभी इतना ही रहने तो इसको छोड़ू, यह सिस्टमेंटिक होता है, एक पटिकलर वे में पढ़ाई करना, systematically पढ़ाई करना, systematically concerned करना किसी जीसके बारे में, तो इक systematic की ब्रांच है, जो infer करके बाउट फाइलो जाहनी कि, जो भी हमारी species हैं यह फिर organism हैं, उस branch of systematic को क्या बोलते हैं, cladistics बोलते हैं, Now, this cladistic approach attempts to identify monophyletic groups or clads, अब यह क्या होता है, यह इतना important है, इसको समझो, Clear क्या होता है, a group of a species derived from single common ancestral population is said to be monophyletic group, मतलब एक ऐसा group species का, जो derived किया गया है from a single common ancestral population is called a monophyletic group, अब देखो कैसे हैं, देखो जैसे मैंने यह बताया, जो सबसे दर एडवांस होगा, जैसे यह हमारा ancestor था, ठीक है, यह हमारा ancestor common, तो देखो यह, यह तो हमारा क्या हो गया, पीछे वाला हो गया, जो less advanced है, यह क्या हो गया हमारा, जो बहुत ज़्यादा advanced है, ठीक है, तो difference देख रहे हो तुम इन लोग में, इसमें और इसमें difference, ठीक है, यह वहाँ शुप क्या होता, अब monophiletic group क्या होता है, monophiletic group मैं बोला कि a common ancestor है, एक common ancestor है और उसके बच्चे हैं, और उसके बच्चे हैं, तो अब मुझे यह बताओ, monophiletic group कौन सा होगा, अगर मैं मानू यह वाला हमारा common ancestor है, ठीक है, यह हमारा यह निकले हैं, ठीक है, यह हमारा common ancestor है, that is a, अब इसके कौन से हो गए, new world monkey हो गया, old world monkey हो गया, apes हो गया, humans हो गया, यह क्या हो गया, हमारा monophiletic group हो गया, मतलब एक common ancestor था और उसके यह सारे के सारे बच्चे, ठीक है, अगर यह सब included है, तो हम उसको बोलते है, monophiletic group, तो क्या क्या include होगा, इस में include होगा, single common ancestor, single common ancestor population is said to be monophiletic group, it is a clad consisting of ancestor and all, यह याद को, and all its descendants, देखो, अगर मैंने इसको monophiletic group बोला है, तो मैं इसको भी लूँगी, all, all descendants, तो मैं इसको भी लूँगी, मैं इसको भी लूँगी, मैं इसको भी लूँगी, और इसको भी लूँगी, मतलब all descendants यह होंगे, वो मेरे monophiletic group में आएंगे, यह question paper में आता है, यह पूरा graph बना के दे द तो तुम देखना इसके बहुत सारे क्वेशन आये हुआ है नाओ नेक्स्ट इस पेराफालेटिक ग्रूप का मतलब होता है कि पहले था मोनोफालेटिक मतलब सिंगल कॉमन इंसिस्टर था और इसके सारे डिसेंडेंट जो थे वह एक चीज में इंक्लूड़ थे पेराफालेटिक मतलब हो गया कंवर्श ऑफ मोनोफाली मतलब मोनोफालेटिक ग्रूप पेराफालेटिक ग्रूप में क्या होता है the group contains its most recent common ancestor but does not contain all the descendants क्या, डॉस नं Daar रख न ौ लौ यहाद रखना भी इंपरंटन्स अ मतलब दाल्र रहicorn a यह थे याद रखना यह इंपॉरें इंपॉर् seinen अस आफ कर रही हो इस नंना इ停 कर नहीं है, जो यह रै कर रहने और देम आ लिखने म212 प्यार्ण छा संवी मौन देड कर अब पेराफाईलेक के बात करें तो दिखो, यह माना जैसे माना की common हो गए, recent common ancestor हो गया हमारा, अब क्या करा, इसने इसको भी include करा, इसको भी include करा पर इनको include नहीं करा, उसने इसको include नहीं करा, मतलब उसने इसके पड़ोसी की बच्चे पे तो हाथ डाल लिया इस वाले तो डाल लिया पर इस वाले पड़ोसी बच्चे पे हाथ नहीं डाला ठीक है तो यह क्या होगी हमारा यह होगी हमारा पेराफाइलेटिक पेराफाइलेटिक तो ये सारे descendants पे नजर नहीं डालेगा, ये कुछ-कुछ descendants पे नजर डालेगा और paper में क्या आएगा, तो मैं ऐसे graph बना के दे दिया जाएगा और पूत्र जाएगा कि paraphyletic कौन सा होगा, monophyletic कैसा होगा या फिर इनकी definitions दे दिया जाएगा, या फिर match of the following में दिया जाएगा ठीक है, ये तीन option हैं जिसे दे सकते हैं इनको next है polyphyletic group, क्या है polyphyletic group, एक second polyphyletic group की बात करूँ, ठीक है, polyphyletic group की बात करूँ, इसमें क्या होता है इस पर याद ध्यान दो, जो अपने recent common ancestor को ध्यान में ही नहीं रखता है तो वह होता है polyphyletic group, polyphyletic कौन सा होगा, polyphyletic group हो जाएगा जिसी ये वाला उसने ancestor को ध्यान में रखना है, उससे सिफ किस में ध्यान रखना है, डिसेंडेंट्स पर ध्यान रखना है उसको किस पर याद रखना है, कि उसके बच्चे कैसे थे, उसको मतलब भी नहीं हो, कहां से आया है वो सिफ किस पर ध्यान देगा, बच्चों पर ध्यान रखेगा अब याद कैसे करना है इसको, एक सेकिन याद करने के लिए तुम्हें क्या करना है, मोनोफालेटिक तुम ध्यान रखो, मोनोफालेटिक मतलब एक चीज, वो एक चीज को लेके चलता है, मतलब उसने कॉमन एंसिस्टर्स को भी लिया, और उसके औल डिसेंडेंट्स को भी लिया, यह हो गया मोनोफालेटिक, मतलब सारे common descendants को भी लेगा और सारे हमारे descendants को भी लेगा अगर मैं paraphyletic की बात करूँ पैरा मतलब हो गया neighbor तो यह क्या करेगा खुद का descendants हो लेगा और खुद के बच्चों को भी लेगा वेकिं पैर उन्स बच्च को इन इसको लेगा लेकिन सारे दे लेगा और खुद करें पैर फ्रफ दुर्प को ले लेगा यह क्या हो जाएगा पैर खुद से मतलब राखेंगा बिजयों से मतलब रखेंगा जो भी हमारे इसके eldar था नहीं करेगा वह होगा पॉलिफालेटिक ग्रोप आई होग दिमांग में गई होगी तुमारे बाद देखो आज हम क्लेडोग्राम का थोड़ा सा पार्ट पनने वाले हैं कल हम इसको कंप्लेट करेंगे क्योंकि क्लेडोग्राम भी रह रह रहा है तुमारा और हमोपलासी हो गया और तो यह बहुत इंपॉर्टन इंपॉर्टन टॉपिक रह रहे हैं तो मैं कल वाली क्लास में वह कंप्लेट कर दूँगी तो तुमारा ये वाला टैक्सवो में वाला चैप्टर होगा वो complete हो जाएगा फिर अगर कर टाइम मिलता है तो कली question करा दूंगे नहीं तो next day हम इसके questions भी कर लेंगे okay क्लेडो काम की बात करूँ तो क्लेडोग्राम क्या होता है एक branching diagram होता है branching diagram होता है जिसे बोलते हैं dendrogram that is constructed by cladistics principle and the method is called cladogram इसकी कोई definition नहीं आने वाली है कुछ paper में नहीं पूछे जाने वाला है ठीक है तो देख लो हाँ यह आ सकता है they contain notes and branches sorry see and they contain notes and branches third is the notes can be external and internal external notes represent the tip of tree अब देखो मैं तुमें दिखा देती उसके बाद ही मैं समझाऊंगी और देखो यह cladogram के example हो गया देखो जहां से यह चीज निकली मतलब जैसे जड़ निकलती है वहां से उसको बोलते हैं root जहां से सब कुछ start हुआ उसको बोलीगे root और जो सबसे पहले निकल गया जो सबसे पहले निकल गया मतलब उसका कोई न तो वह evolve हो पाया न आगे किसी चीज़ में convert हो पाया वह वही का वही रह गया उसको बोलते हैं out group उसने अपने आपको अलग कर लिया out group हो गया आप क्या होगा इस root से निकलेंगी बहुत सारी branches देखो branches निकल गये यह branches होगी branches निकलने के बाद यह जो होंगे यह होंगे इंटर्नल नोड इंटर्नल नोड होंगे इंटर्नल नोड और यह वाली जो चीज होंगे यह होंगे हमारे टर्मिनल नोड या फिर टर्मिनल नोड या फिर बोलेंगे इनको एकस्टर्नल नोड गोलेंगे इनको ठीक है यह हमारा texon 1, texon 2 and texon 3 और यह सब किस के अंदर आते हैं इन ग्रूप मतलब ये एक ग्रूप के वह हैं इन ग्रूप में आ रहें और ये क्या हो गी है हमारा आउट ग्रूप जो बिलकुल भान निकल गया तिक है इन्होंने फिर भी evolve करा इसने evolve करा ही नहीं ठीक है तो यह होता है अब देखो इसमें बोला था notes मैंने बता दी एक्स्टरनल होते हैं और इंटरनल होते हैं जो ऐसे होंगे ठीक है जिसे यह हो गया हमारा यह तो इंटरनल और जो बहारवाली होंगे गुट टर्मिनल वाली क्या हो जाएंगे external हो जाएंगे external row notes represent the tip of tree त्यको यह तिब शो कर रहे है यह वाली टिप इस क्या बोलते हैं टर्मिनल नोड भी बोलते हैं next internal branches connect two nodes तो obviously यह branch क्या होती है इस node को इस नोट को इस नोट से connect कर रही है, तब इस नोट को इस नोट से connect कर रही है, अब देखो यह question है, जो normally ऐसे question पूछे जाते हैं, एक्जाम में ऐसे वाले question पूछे जाएंगे, इसी वाला, बुखाद इसी pattern होता है, बस एक बार तुम्हें समझने की जरत है, तुम्हें क्या क देखो यहा फिर डवलू और 5 को देखो, अलग यह तो की जर यह ज शूझरा है, लक earn की देखना है, तो मैं S & S को देखोंगे nie, मैं S & T को देखोंगी, तो 0.08 है तो 0.08 को बहुत हो झी को भी मोगा, मैं लिặक मैं लिख लिखा में देखिया, सायदमे मैं को नहीं पता कश तो मुझे यह बताओ, डबलू से किसकी वैल्यू जादा आ रही है, डबलू से किसकी जादा वैल्यू आ रही है, ती के जादा आ रही है, या फिर पॉइंट फाइव के जादा आ रही है, या फिर हमारी देखो, डबलू यह रहा हमारा, और एक्स यह रहा हमारा, इसके कितनी आ रही है हमारी 0.8 आ रही है W और X की 0.8 आ रही है हमें ऐसे देखना है तो W और X ले लिया मैंने ठीक है अब मैं देखूंगी आगे वाला सिर्फ इधर वैल्यू देखते जाओ अब मैं देखूंगी यह किसकी वैल्यू है 0.9 किसकी वैल्यू आ रही है 0.9 value की इसकी हरी है, Z और Y की value आ रही है, Z और Y की value आ रही है, तो हमारे कितने characteristics थे, 2, 4, और 6, और हमारे complete होगे 2, 4, 6, तो हमें ये तो पता चल गया, कि S और T साथ में होंगे, W और X साथ में होंगे, और Z और Y साथ में होंगे, और इसको निकालते कैसे हैं, देखो, क्योंकि जो इतना बढ़ेगा, ठीक है, जो इतना आगे बढ़ेगा, वो उतना ही हमारा क्या जाएगा, आउट ग्रूप में चलता जाएगा, क्योंकि इनकी values देखो, 0.3, 0.3, 0.1, 0.4, 0.6, तो क्या हो जाएगा, यह हमारा आउट ग्रूप में चला जाएगा, तो हमारा Y, Z तो सबसे आउट ग्रूप में चला गया, S टी सबसे पहले मिले, यह हमारा ऊपर चला गया, और W, X साथ में चला गया, तो ये साथ में आ गए तो ये अगर तुम्हें निकालना है सिर्फ तुम्हें क्या देखना होता है जब exam आता है सिर्फ तुम्हें ये देखना होता है S और T की value साथ में आ रही है कि नहीं आ रही है W और X की value साथ में आ रही है कि नहीं आ रही है क्योंकि अगर यहां ऐ बनाती तो इस Q को ऐसे कर के यहां पर दे दिया हुथ हूथ हूथ है यहां पर दे दिया हूथ हुथ हूथ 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 हूभ automate तो इस question को सही कर सकते हो, बहुत easy question हो जाता है, अगर तुम्हें ये चीज निकाल लिया गई है तो, हम इस पर questions भी करेंगे, जब भी ये खतम हो जाएगा सारी चीज़ है, तो हम questions भी करेंगे, तो और clear हो जाएगा mind में, देखो ये question आई हुआ है, previous question है, I think B section वा question है, अब प इंक्लूड most recent common ancestor, but not all descendants, I think मैंने तुम्हें यही पढ़ाया था, कि most common ancestors को तो continue करेंगा ही करेंगा, बट सारे descendants को नहीं लेता है, पढ़ाँ सी के बच्चे को तो लेगा, सर्क एक या दो को लेगा, सारे बच्चे को नहीं लेगा, तो ये क्या हो जाएगा, सही आंसर हो इंक्लूड कर रखा है, इंक्लूड कर रखा है, but not most common ancestors, तो ये तो गलत हो गया, contain all the represent, यहाँ पर all देखते ही तुम्हें क्या कर देना था, इसको काट देना था, कि ऐसा कुछ होता ही नहीं है, now next is, kledisthi classification is based on, जो kledisthi classification के हम बात करते हैं, किस पर base है, sequential order in which branches arise from a phylogenetic tree, ऐसा कुछ है, या फिर next है, the order of the sequence divergence, third is morphological features and skeleton of individual, या फिर cellular organization and cytoskeleton, तो मैंने अभी तुम्हें बताया, कि यहाँ पर क्या हो निकलती हैं, branches निकलती हैं, branches पर क्या होते हैं हुमारे, यह मारा common ancestors होता है, मतलब यह phylogen भी show कर रहा है, और इस पर branches भी आ रहे हैं, तो answer कौन सा होगा, answer will be your first, first वाला answer होगा, तो question ऐसे आने वाले हैं, देखो, क्लासिफिकेशन दे कितना relate कर गया, तुमने एक पूरा पढ़ा और तुम्हें यह चीजे भी निकाल के आ गई हैं, अब हम जो next class में पढ़ेंगे, हम homoplasi compete करेंगे, और जो बहुत important important चीजे हैं, वो cover करने हैं, इसके बात होगा है कि टेक्स्वनमी वाला cover हो जाएगा, इससे जादे समें कुछ नहीं आएगा, तो I hope तुम्हों को समझ आए होगी चीज है, आशा करती हूँ मैं, और धन्यवाज देखनी के लिए, और अगर आपको पसंद आए तो प्ली सब्स्क्राइब तेरे चै कर दूएब तो था चाहीज है, झाली के लिए प्ली सब्सक्राइब जैए हूगाज पर एंडिय है।